हेलो वेलकम फ्रेंड्स तो दोस्तों आई थिंक आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part third English honours के स्टूडेंट्स होंगे और आप सभी का सेशन 2019 से 2022 होगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग पेपर एट का Official Syllabus क्या है इसके ऊपर बात करेंगे। दोस्तों, किसी भी एग्ज़ाम के लिए सिलेबस बहुत इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि विदाउट सिलेबस आपको आइडिया ही नहीं होगा कि हम पढ़े क्या, हमें एग्ज़ाम के लिए पढ़ना क्या है। लेकिन जब आपके पास सिलेबस होता है तो आपको पता होता है कि नहीं, ये बाउंड्री है, इस बाउंड्री के अंदर ही हमें प्रिपेयर करना है, इस बाउंड्री के बाहर नहीं जाना चाहिए। तो इस वीडियो में हम लोग पेपर एट का Official Syllabus क्या है इसके ऊपर बात करेंगे, मार्किंग पैटर्न क्या है इसके ऊपर बात करेंगे, साथ ही साथ पेपर एट का जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वो क्या है इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम आप लोग को बता दूँ, पेपर एट भी हंड्रेड मार्क्स का होता है और यहाँ पे भी आपके पास टोटल थ्री आवर्स का टाइम होता है। सबसे बड़ी बात दोस्तों, पेपर एट जो है ये एक लिंग्विस्टिक पेपर है, इसमें जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो सारा का सारा लिंग्विस्टिक क्वेश्चन होते हैं। यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों क्या होता है, तो मान लीजिए कोई चीज़ अगर आप समझ गए तो ठीक है, अगर नहीं समझे तो आपको रटना भी पड़ेगा, क्योंकि ये लिंग्विस्टिक है, लिंग्विस्टिक का कोई तरीका ही नहीं है। अगर आप समझ गए बहुत बेहतर, नहीं समझे तो आपको यहाँ पे रट के काम चलाना पड़ेगा। वैसे बहुत सिंपल सिंपल यहाँ पे चीज़ें सिलेबस में मेंशन है, जैसे कि कम्युनिकेशन क्या है, लैंग्वेज क्या है, ये सब बहुत बड़ा चीज़ नहीं है। लैंग्वेज से संबंधित सवाल पूछे जाते हैं, फोनेटिक्स क्या है इससे रिलेटेड सवाल पूछे जाते हैं, वाउल्स कंसोनेंट्स क्या है इनसे सवाल पूछे जाते हैं। तो चलिए हम एक एक ग्रुप करके क्वेश्चन यहाँ पे लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे छः सेक्शन में क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिसमें से पहला सेक्शन में जो सवाल पूछा जाता है वो इन सभी टॉपिक से पूछा जाता है और वो पंद्रह मार्क्स का होता है। पहला प्रश्न जो होगा दोस्तों वो सेक्शन फर्स्ट के सिलेबस जो मेंशन है यहीं से सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। और कौन-कौन चीज़ मेंशन है, तो मेंशन है characteristics of language and animal communication, यानी आपको लैंग्वेज पढ़ना होगा और एनिमल कम्युनिकेशन पढ़ना होगा। दूसरा है दोस्तों diachronic and synchronic variation of language, ये सभी लैंग्वेज के पार्ट ही है। उसके बाद सोशल एस्पेक्ट्स ऑफ लैंग्वेज, उसके बाद Grimm's law and Verner's law. हमेशा दोस्तों इन दोनों से एक सवाल पूछे जाते हैं। अगर ग्रिम्स लॉ आया तो अगली बार वर्नर्स लॉ आएंगे, अगर वर्नर्स लॉ आ चुके हैं तो अगली बार ग्रिम्स लॉ आएंगे, ये फिक्स है।
एक क्वेश्चन इस बार तो दूसरी क्वेश्चन अगली बार, इस प्रकार से पूछा जाता है। तो यहाँ पे मेनली चार ही टॉपिक मेंशन है ग्रुप ए के लिए और यहीं से सवाल पूछे जाएंगे और ये पंद्रह मार्क्स के होंगे। तो ये हो गया सेक्शन ए का सिलेबस। अब चलते हैं हम लोग सेक्शन दो की ओर। सेक्शन दो में जो दोस्तों सवाल पूछे जाते हैं वो इन टॉपिक से पूछे जाते हैं। क्या है? Definition, scope and branches of linguistics. यहाँ पे लिंग्विस्टिक्स से संबंधित सवाल पूछे जाते हैं। उसके बाद speech mechanism, phonetics and its branches, उसके बाद vowels and consonants, diphthongs, cluster and syllables, उसके बाद सुपर सेगमेंटल फीचर्स। तो ये हो गए आपके सेक्शन टू के लिए सिलेबस। यहीं से सवाल पूछे जाएंगे और ये भी पंद्रह मार्क्स का ही होगा। अगला है सेक्शन थर्ड। सेक्शन थर्ड में दोस्तों आपको ये सभी पढ़ना है, जैसे कि फोनोलॉजी पढ़ना है। तो फोनोलॉजी में आपको फोन क्या है, फोनिमी क्या है, एलोफॉर्म्स क्या है, मॉर्फो क्या है, फोनेमिक्स क्या है, ये सभी आपको पढ़ना होगा। उसके बाद है मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी का डेफिनेशन क्या है, इनके कौन-कौन से टाइप हैं, उसके बाद एलोमॉर्फ्स क्या है, ये सभी आपको पढ़ना होगा। उसके बाद वर्ड फॉर्मेशन, ये सिलेबस एल नहीं होगा, वर्ड फॉर्मेशन। उसके बाद सिंटैक्स, और सिंटैक्स में आपको पढ़ना होगा primary and secondary classification of words, basic patterns of English sentences. उसके बाद ट्रांसफॉर्मेशनल जेनरेटिव ग्रामर यानी टीजी ग्रामर, ये बहुत ही फेमस है, इसके बारे में उसमें आपको पढ़ना होगा introduction, phrase structure rules, transformational rules, transformation rules, उसके बाद मॉर्फोफोनेमिक रूल्स, ये सभी आपको पढ़ने होंगे सेक्शन थर्ड में। और इन्हीं सभी में से कोई सवाल पूछा जाएगा सेक्शन थर्ड में और वो पंद्रह मार्क्स का होता है। अब चलते हैं सेक्शन फोर की ओर। सेक्शन फोर में दोस्तों सिमेंटिक्स से संबंधित सवाल पूछे जाएंगे। इसमें आपसे पूछे जाएंगे meaning and concept of semantics, उसके बाद synonymy, antonymy, hyponymy, homophony and homography, homonymy and polysemy, lexical, grammatical and conceptual meaning. तो जितने भी देखे ना, सिनोनमी, एनोनमी, हाइपोनमी, सभी का डेफिनेशन और एग्जाम्पल मेनली आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। उसके बाद अगला है सिमेंटिक रिलेशंस अमंग सेंटेंसेस, उसके बाद स्ट्रक्चरल एम्बिग्विटी, उसके बाद है प्रैग्मेटिक्स एंड सेंटेंस इंटरप्रिटेशन। तो ये हो गए सेक्शन फोर के लिए। इन जितने भी टॉप देख रहे हो ना इस सेक्शन फोर में, इन सभी से कोई भी एक प्रश्न पूछा जा सकता है और वो पंद्रह मार्क्स का होगा। यहाँ पे देख रहे हैं ना सेक्शन वाइज सिलेबस दिया हुआ है। उसके बाद है दोस्तों सेक्शन फाइव। सेक्शन फाइव में क्या होता है दोस्तों, तो आपके पास टोटल चार, ये जितने भी दिख रहे हो ना, accent, intonation, assimilation, R P, G I E, slang, dialect, language and parole, syllable, spelling, pronunciation, inform terms, error analysis, cranberry morphemes, syntagmatic and pragmatic relations, उसके बाद आईसी एनालिसिस, ये जितने देख रहे हो ना, इन सभी में से कोई आठ आपके एग्जाम में पूछा जाता है और इस आठ में से केवल और केवल चार का जवाब देना होता है और वो चारों पाँच पाँच मार्क्स करके होते हैं, यानी बीस मार्क्स का सवाल पूछा जाता है सेक्शन फाइव से। और लास्ट हो गया सेक्शन सिक्स, यहाँ से भी बीस मार्क्स का सवाल पूछा जाता है और ये फुल पूछा जाता है फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन से। इसमें पंद्रह वर्ड्स आपके पास होते हैं और उस पंद्रह वर्ड्स में से किसी दस वर्ड्स को आपको फोनेटिक ट्रांसक्राइब करना होता है और वो दो दो मार्क्स करके होते हैं, यानी बीस मार्क्स का ये भी हो गया। तो पांचवा और छठा क्वेश्चन बीस बीस मार्क्स करके होते हैं, तो ये हो गया चालीस मार्क्स। और उसके अलावा जो चार सेक्शन ऊपर हो गए, चार तीन दो एक, ये पंद्रह पंद्रह करके, यानी चार क्वेश्चन पहला नंबर से लेकर के और चौथा क्वेश्चन तक, यानी चार क्वेश्चन जो होंगे वो पंद्रह पंद्रह मार्क्स करके होंगे। तो पंद्रह चौके साठ, और पांचवा और छठा जो प्रश्न होते हैं वो बीस बीस मार्क्स करके होते हैं, तो बीस दूना चालीस, तो साठ और चालीस ये टोटल हो गए हंड्रेड मार्क्स। तो ये तो हो गया सिलेबस। अब चलिए मैं आपको दिखलाता हूँ एग्जाम में जो प्रश्न पूछे गए हैं वो बताते हैं कि कैसे पूछा गया है। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन मैं आपको दिखला रहा हूँ ये 2021 का ओरिजिनल क्वेश्चन है, सेम टू सेम वही क्वेश्चन है जो पूछा गया है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखलाता हूँ। देखिए सेक्शन ए में मैं आपको अभी सिलेबस में बताया था diachronic and synchronic variation of language, देख रहे हैं यहाँ से ये प्रश्न पूछा गया। देखिए गौर से देखिए, सेक्शन ए में मैं आपको यहाँ पे दिखलाया था साइक्रोनिक एंड डायक्रोनिक वेरिएशन, देखिए यही प्रश्न पूछा गया है। उसके बाद देखिए ये भी प्रश्न पूछा गया है ग्रिम्स लॉ, गौर से देखिएगा। देखिए इसी में और करके जो आया है ये आया है ग्रिम्स लॉ, देख रहे हैं ना ग्रिम्स लॉ। एक चीज़ और बता दूं, ये जितने भी प्रश्न होंगे ना पहला नंबर से लेकर के चौथा नंबर तक, इस चारों में दो दो प्रश्न होंगे। जैसे ये ऊपर वाला हो गया और और करके एक और, इन दोनों में से किन्हीं एक का ही जवाब देना होगा और वो पंद्रह मार्क्स करके होंगे। चारों में पहला से लेकर के चौथा प्रश्न तक सेम यही पैटर्न है, सभी में दो दो प्रश्न होंगे, किन्हीं एक का जवाब देना होगा और वो पंद्रह मार्क्स के होंगे। तो पंद्रह चौके साठ और पांचवा और छठा प्रश्न बीस बीस मार्क्स करके होंगे, यानी चालीस और साठ हंड्रेड। तो ये हो गया पहला प्रश्न। चलिए दूसरा प्रश्न दिखलाता हूँ। देखिए दूसरा प्रश्न में हम लिंग्विस्टिक के बारे में बात किए थे। देखिए यहाँ पे आया हुआ है लिंग्विस्टिक्स और स्पीच मैकेनिज्म, ये भी मैं आपको दिखला देता हूँ सिलेबस से।
दूसरा में चलिए, दूसरा सेक्शन में देखिए, यहाँ पे गौर से देखिएगा, लिंग्विस्टिक से आया था और स्पीच मैकेनिज्म से, देख लिए ये भी मिल गया। चलिए आगे चलिए, अब चलिए मैं तीसरा प्रश्न आपको दिखलाता हूँ। देखिए तीसरा प्रश्न आया है मॉर्फिम से संबंधित, और इसी में और करके जो आया हुआ आया है टीजी ग्रामर से, यानी ट्रांसफॉर्मेशनल जनरेटिव ग्रामर से। तो देखिए टीजी ग्रामर हो गया और आपका हो गया मॉर्फिम्स, ये भी मैं आपको दिखलाता हूँ। तो डायरेक्ट आप चलिए तीसरा सेक्शन में, तीसरा सेक्शन में यहाँ पे आइएगा तो देखिए टीजी ग्रामर है यहाँ पे और ट्रांसफॉर्मेशनल जनरेटिव ग्रामर, तो ये टीजी ग्रामर हो गया। और एक आया हुआ था मॉर्फिम्स से, तो ये मॉर्फिम सब तो इसमें है ही, सारा मॉर्फिम ही है, देख रहे हैं ना मॉर्फिम्स सारा कुछ इसमें मॉर्फिम्स है, मॉर्फिम्स क्या है, इसके टैप्स कितने, ये सारे चीज़। तो ये तीसरा प्रश्न हो गया। चलिए अब चौथा प्रश्न में आपको ले चलता हूँ। चौथा प्रश्न में देखिए क्या क्या पूछा गया है। चौथा प्रश्न में पूछा गया है सिमेंटिक रिलेशंस एमंग सेंटेंस, एक ये हो गया और ये हो गया साइनोनमी, हाइपोनमी, होमोफोनी, ये सारा चीज़ हो गया चौथा में। तो चलिए मैं आपको दिखलाता हूँ। चौथा में देखिएगा, गौर से सिलेबस में देखिएगा, चौथा देखिए, चौथा ये जितने भी देख रहे हैं ना, हाइपोनमी, होमोफोनी, होमोग्राफी, ये सभी से पूछे गए हैं। और semantic relations among the sentence, तो ये भी प्रश्न मिल गए। देख रहे हैं ना, पूरे सिलेबस से है, सिलेबस से बाहर कभी सवाल पूछा ही नहीं गया है। उसके बाद पांचवा में आइए, पांचवा में आपको बताया था कि पहला से लेकर के चौथा तक जो होंगे ना, उन सभी में दो दो प्रश्न होंगे, किन्हीं एक का जवाब देना होगा और वो सभी पंद्रह पंद्रह मार्क्स करके होंगे। लेकिन पांचवा जो प्रश्न होंगे इसमें आपके पास टोटल आठ ऑप्शन रहते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और इस आठ में से एनी फोर, कोई भी चार सेलेक्ट कर लीजिए, शुरू से लास्ट से बीच से कोई भी चार आप सेलेक्ट कर लीजिए और उसको आप आंसर दीजिए, और वो चारों पाँच पाँच मार्क्स करके होंगे, यानी पाँचों के बीस मार्क्स। और देख रहे हैं ना, ये जितना है वो सारा सिलेबस में मेंशन है, assimilation, RP, dialect, syllable, error analysis, IC analysis, उसके बाद स्पेलिंग हो गया, उसके बाद प्रोनाउंसिएशन हो गया, ये सारा सिलेबस में मेंशन है। अभी मैं दिखा देता हूँ एक बार फिर से आपको। देखिए पाँचवा में गौर से देखिएगा, मिला लीजिए, इसमें सारा कुछ मिल जाएगा, accent, assimilation, G I, pronunciation, syllable, देख सारा कुछ आपको मिल जाएगा, एक भी सिलेबस से बाहर सवाल नहीं है। और लास्ट जो प्रश्न हो गया दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर थोड़ा मेहनत आप इस सेक्शन के लिए कर लोगे तो बीस मार्क्स आप मुश्किल से मुश्किल पाँच मिनट में ला लोगे, क्योंकि इसको कुछ करना नहीं होता है। जैसे क्वेश्चन है तो डायरेक्ट इसको आपको फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन में लिख करके और इस प्रकार से ब्रैकेट के अंदर लिख देना होगा, स्मॉल लेटर में हो गया। तो इसमें क्या होता है देख रहे हैं ना, transcribe phonemically with proper stress mark any ten of the following. देख रहे हैं ना, टोटल यहाँ पे पंद्रह दिए हुए हैं, काउंट कर लीजिएगा आप, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, टोटल पंद्रह वर्ड्स दिए हुए हैं। और इसमें से आपको एनी टेन, कोई भी दस आप चूज कर लीजिए और उसका आंसर दीजिए, फोनेटिक ट्रांसक्राइब आपको करना होगा। वो हर दस प्रश्न दो दो मार्क्स के होंगे, यानी बीस मार्क्स का हो गया। तो एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, पहला प्रश्न से लेकर के चौथा प्रश्न तक, पहला प्रश्न से लेकर के चौथा प्रश्न तक, यानी चार प्रश्न जो होंगे, इन चारों में दो दो प्रश्न होंगे और किन्हीं एक का आपको जवाब देना होगा और वो चारों पंद्रह पंद्रह मार्क्स करके होंगे, यानी पंद्रह चौके साठ। और पांचवा प्रश्न और छठा प्रश्न, ये दोनों प्रश्न बीस बीस मार्क्स करके होंगे, तो बीस दूना चालीस मार्क्स, तो साठ मार्क्स और चालीस मार्क्स हंड्रेड मार्क्स ये हो गए। दोस्तों लास्ट में मैं एक चीज़ बता देता हूँ, संपूर्ण English प्लेटफॉर्म के माध्यम से हम लोग पार्ट थर्ड के लिए ऑनलाइन बैच चलाते हैं। तो अगर अभी तक आपका सिलेबस पूरा नहीं हुआ है, किसी वजह से अगर आप सही से पढ़ नहीं पाए हैं, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हम हर टॉपिक को ढंग से पढ़ाते हैं, साथ ही साथ एग्ज़ाम ओरिएंटेड जो कंटेंट है वही चीज़ हम आप लोगों के बीच रखते हैं और वहाँ से डायरेक्ट एग्ज़ाम में प्रश्न भी पूछे जाते हैं। दोस्तों जब आप हमारे साथ जुड़ोगे तो हम आपको बहुत सारे कंटेंट देंगे, जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ होगा, चार जो पेपर आपके होते हैं थर्ड पार्ट में, उस चारों पेपर के ऊपर सिंपल लैंग्वेज में बना हुआ क्लास नोट्स देंगे। जितने भी सिलेबस ऊपर में आप देखे हो, इन सभी सिलेबस को हम उस पीडीएफ में इंक्लूड किए हैं। साथ ही साथ जैसे फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन है पेपर एट में लास्ट प्रश्न, तो इसके लिए हम आपको एक सेपरेट पीडीएफ अलग से देंगे। पेपर सिक्स और सेवन में एक्सप्लेनेशन के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उसके लिए हम पोएम टेक्स्ट का पीडीएफ अलग से देंगे। इसी प्रकार से बहुत सारे पीडीएफ होते हैं, तो आप हमारे साथ जब जुड़ेंगे तो आपको हम ढंग से चीज़ों को समझाएंगे, बताएंगे और एग्ज़ाम में आप बेहतर परफॉर्म करेंगे। तो अगर आप हमारे साथ ऑनलाइन बैच में जुड़ना चाहते हैं या फिर केवल और केवल कंटेंट अगर आप हमसे लेना चाहते हैं, तो ये जो स्क्रीन पर नंबर डिस्प्ले हो रहा है seven zero four eight nine two eight seven four six, इस नंबर पे आप मुझे शाम को कॉल करना या फिर व्हाट्सअप कभी भी कर सकते हो। मैं आपको वहाँ पे प्रोसेस बता दूंगा, उसके बाद आप बैच भी ज्वाइन कर सकते हो और क्लास नोट्स भी ले सकते हो। थैंक यू सो मच दोस्तों।